अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे चैनल पे। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। ट्रेन राइड से हम लोग जा रहे थे city centre, Stockholm city centre. बच्चों ने वहाँ पे करने थे skating. तो यहाँ पे इन्होंने एक kungsträdgården के पास है, जहाँ पे अभी अप्रैल में वो जो पिंक से फ्लावर्स हैं ना, क्या उसको कहते हैं, चेरी ब्लॉसम, वो भी आ जाएंगे वहाँ पे। मैं आपको दिखाती हूँ वो प्लेस। तो यहाँ पे हम लोग जा रहे थे वहाँ skating करने, बच्चों का बहुत दिल था, तो संडे था तो मैंने कहा इनको ले जाती हूँ अपने साथ। और ट्रेन पे हम लोग गए थे। हमारे घर से 20-25 मिनट की राइड है वहाँ पे ट्रेन की, तो वहाँ से हम लोग जाएंगे पैदल आगे। तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कैसे हमने इंजॉय किया। राफ़े ट्रेन में बहुत खुश होता है। तो ये हम लोग जा रहे हैं ट्रेन में और वो काफ़ी अच्छा था। जैसे अभी मार्च तक है तो आप भी अपने बच्चों के साथ जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप ने जो है ना वो अच्छी तरह वो पैक हुए हों, सही कपड़े, शूज़ आपके गर्म हों, क्योंकि बाहर रहना होता है तो सर्दी हो तो फिर बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है बाहर खड़े होना। तो वहाँ पे एक बहुत अच्छा ये भी था कि आप शूज़ जो हैं वो वहाँ पे हेलमेट और शूज़ जो हैं वो आप लोन लोन पे ले सकते थे, रेंट पे यानी ले सकते हैं और वहाँ पे कर सकते हैं। जैसे क्योंकि skating के शूज़ सब लोग तो नहीं ना यहाँ पे बाय कर सकते, तो इसलिए आप वहाँ पे थर्टी क्रोन पर पर्सन था और बच्चों का कम था, तो आप वहाँ पे लेके skating कर सकते हैं। राफ़े को तो नहीं इतनी आ रही थी, नाया और वानिया और उनकी एक फ्रेंड थी, उन्होंने की थी। तो ये Stockholm city centre है। यहाँ पे अब हम लोग पहुँच गए हैं और अब हम लोग जा रहे हैं kungsträdgården वाली साइड पे। और ये यहाँ पे सिटी में पुलिस भी आजकल बहुत होती है स्टॉकहोम के, और वैसे भी sweden के हालात जो हैं वो यहाँ पे शूटिंग के बहुत ज़्यादा केसेस हो रहे हैं। पता नहीं ये लोग क्यों नहीं कंट्रोल कर रहे हैं, इनको करना चाहिए। यहाँ की जो गवर्नमेंट है बहुत ज़्यादा यहाँ पे इस तरह शूटिंग हो जा होती है और जवान जवान बच्चों को मार देते हैं। पता नहीं क्या है कि ड्रग के रिलेटेड कोई इस तरह मसले यहाँ पे इनके चल रहे हैं। तो इस बात से काफ़ी डर लगता है आजकल ये स्टॉकहोम से। तो यहाँ पे ये एन के इनका ये शॉपिंग मॉल है स्टॉकहोम का। ये सबसे महंगा शॉपिंग मॉल है स्टॉकहोम का, यानी इसमें सारे ब्रांड्स वगैरह हैं। तो आपने यहाँ पे शॉपिंग करनी तो आप यहाँ जा सकते हैं। काफ़ी प्यारा ये अंदर से बना हुआ है और जब क्रिसमस होती है तो इसके बाहर भी इन्होंने काफ़ी अच्छी जो है वो की होती है डेकोरेशन। <clears throat> तो ये यहाँ पे हम लोग पहुँचने लगे हैं kungsträdgården, Stockholm city जो मेन वो है ना स्टॉप, वहाँ से दस मिनट की ड्राइव है। और ये जो है वो ट्राम चल रही है यहाँ पे, तो ये दूसरे एरियाज़ की तरफ जाती है। ये kungsträdgården है। ये जो सारे ट्रीज़ आपको अभी इस तरह नज़र आ रहे हैं, ये अभी अप्रैल में सारे यहाँ चेरी ब्लॉसम, पिंक ट्रीज़ इतने प्यारे यहाँ पे बनते हैं ना, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ इंशाल्लाह। इस ईयर मैंने आना है, मुझे यहाँ पे दस ग्यारह <laughs> साल होने लगे हैं मेरे ख्याल में एक दफ़ा बस आई हूँ ये चेरी ब्लॉसम देखने, और वो भी जब मेरे ख्याल में फ़र्स्ट ये जो मेरा पहला साल था ना यहाँ पे तब आई थी। तो ये देखें ये इस तरह इन्होंने बनाया है। यहाँ से आप इधर को आएंगे तो सामने ये आपको लाइट्स नज़र आ जाएंगी।
तो ये सारे लोग जो है यहाँ पे skating कर रहे हैं। कुछ लोग अपने खुद शूज़ ले आते हैं, हेलमेट ले आते हैं, जैसे हेलमेट वानिया लोगों के पास था तो वो हम ले गए थे, शूज़ वहाँ से लिए थे, नाया के पास शूज़ थे skating वाले। तो ये इनकी सारी इन्फॉर्मेशन है। kungsträdgården ईस्पाना आप सर्च करेंगे वहाँ पे गूगल पे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये मार्च तक है अभी, तो अभी मेरा एक बार और प्लान है, जैसे मार्च शुरू होगा तो फिर आएंगे, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा सर्दी थी भाई। ये मैं बच्चों के लिए शूज़ ले रही थी। यहाँ पे अब हम लोग ने शूज़ जो हैं वो रेंट पे ले लिए हैं और ये, ये यहाँ पे फिर जाते हुए वापस कर जाएंगे। और ये हेलमेट राफे के लिए भी लिया था। और ये शूज़ देखें तो ये सब बच्चे जो हैं शूज़ पहन रहे हैं, ये एक ही जैसे थे। तो इसके शूज़ पहनने के लिए ये भी होता है कि आपको सॉक्स जो है ना वो काफ़ी गर्म मोटी वाली जो सॉक्स है ना वो पहननी है। और ये देखें ये हमारे बच्चे <laughs> पहले तो इन पे इनसे चला ही ना जाए शूज़ पहन के, क्योंकि आपको बैलेंस रखना होता है ना। इन्होंने स्कूल वगैरह में ट्रेनिंग्स तो ली हुई हैं, लेकिन राफ़े तो बिल्कुल छोटा है, उसको तो आते नहीं, मुझे तो खुद नहीं आते। और नाया ने तो हमें सरप्राइज़ कर दिया, ये तो खुद ही ऐसे जाके खड़ी हो गई, क्योंकि इसने इतने ज़्यादा नहीं अभी सीखे, लेकिन ये देखें ये खुद ही कर रही है। वैसे तेज़ तेज़ तो नहीं कर रही थी, लेकिन इस तरह इसने कर लिया था। तो ये देखें मैं आप लोगों को दिखाती हूँ अब ये थोड़ा सा, तो काफ़ी अच्छी एक्टिविटी है बच्चों के लिए, जैसे घर बैठने से अच्छा है सिटी उनको ले जाएं, फिर वहाँ उन्होंने इंजॉय भी किया, काफ़ी मज़ा आया हमें उस दिन।
Yay! Good job, Aya.
उसके बाद बच्चों ने तो इंजॉय करना शुरू कर दिया। फिर थोड़ी देर बाद उन्होंने कहा कि आइस को जैसे थोड़ा सा ये और उसको क्लीन करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा वो जो है इकट्ठी हो रही थी। इसके नीचे इन्होंने कोई सिस्टम लगाया होगा कि जैसे इधर इस तरह रहती है आइस। वैसे तो टेम्परेचर भी आजकल यहाँ पे माइनस ही चल रहा है। तो ये उसको क्लीन कर रहे थे। यहाँ पे अब हम लोग वेट कर रहे हैं। तो सारे लोगों को उन्होंने कहा था कि आप लोग बाहर आ जाए, हम आइस क्लीन कर लें। उसके बाद दोबारा सब लोग आ गए थे। तो ये देखिए हम आप लोग को मैं थोड़ा सा और दिखाती हूँ। तो यहाँ पे एक होल्ड करने वाला भी मिलता है कि आप वो भी लेके जा सकते हैं कि बच्चे होल्ड करके, जैसे यहाँ पे जो प्रोफेशनल सिखाते हैं उसमें छोटे बच्चों को ज़ाहिर है स्टार्ट से नहीं आती, तो वो होल्ड करने वाला भी एक मिल जाता है स्टैंड सा। तो वो यहाँ पे लोन नहीं आप कर सकते थे, रेंट पे यानी नहीं ले सकते थे। वो कुछ लोगों के खुद के थे, तो वो जैसे राफ़े की एज के लिए अच्छा है। नाया और वानिया तो खुद पकड़ पकड़ के आहिस्ता आहिस्ता खुद ही ट्रेंड हो गई थी। अब तो नेक्स्ट वीक इनके स्कूल में भी इनको लेके जाना है स्क्री स्कूल, ये जो इसको यहाँ पे स्क्री स्कूल कहते हैं स्वीडिश में skating को। तो ये जहाँ पे नाया जो है वो इंजॉय कर रही है, काफ़ी मज़ा आया। हम तकरीबन एक डेढ़ घंटा यहाँ बैठे रहे और मेरे शूज़ जो है वो विंटर वाले मैं नहीं पहन के गई थी, तो मेरे पाँव तो बहुत ज़्यादा फ्रीज़ हो गए थे। इसलिए ये मैं रिकमेंड करूँगी अगर आप लोग यहाँ जा रहे हैं और इन दिनों में जा रहे हैं, जैसे आजकल भी बहुत ज़्यादा माइनस है टेम्परेचर, तो आप लोग सही पैक हो के गर्म सॉक्स पहन के शूज़ पहन के जाएँ। और फिर आगे मैं दिखाती हूँ आप लोगों के हमने क्या किया।
तो ये यहाँ पे जो है सारे बच्चे जो हैं और बड़े सब लोग इंजॉय कर रहे थे। उसके बाद फिर ये वाला जो स्टैंड है जो मैं आप लोगों को कह रही थी इस तरह मिल जाता है। तो ये किसी का अपना था तो ये बच्चा उस पर कर रहा था। तो ये देखिए कितना अच्छा इन्होंने ये बनाया और रात में तो और ज़्यादा प्यारा लगता है क्योंकि यहाँ पे ये तो नवंबर से मेका स्टार्ट हुआ हुआ है और अब मार्च तक है, काफ़ी प्यारा लगता है रात में। तो यहाँ पे अब हम लोग जाने लगे थे। उसके बाद फिर हमने जो शूज़ जो लिए थे वो हमने वापस किए। ये वानिया और उसकी फ्रेंड जा रहे हैं वापस करने। इस तरह इन्होंने पास ये बनाया है और अनाया राफ़े के राफ़े अनाया ने अपने अपने बैग में रख लिए थे। उसके बाद फिर हम लोग जा रहे थे, इनको मैंने कहा कुछ खिला देती हूँ, मैक्स जा रहे थे। यहाँ से हमने लिया था वेजी बर्गर। इनका वेजी बर्गर जो है काफ़ी अच्छा होता है। इनके पास नो चिकन भी है, वेजी बर्गर भी है और एक हलूमी जो वो चीज़ सी होती है वो भी है। तो ये वाले मैक्स के सामने ही ज़ारा भी था। तो उसके बाद फिर मैंने कहा वहाँ भी चक्कर लगा लेती हूँ, कुछ चीज़ें देख लेती हूँ अगर कोई अच्छी हमें मिल जाए। तो यहाँ पे बच्चे जो हैं वो अपना फ़ूड इंजॉय कर रहे हैं और मैं जो है इनका वेट कर रही थी क्योंकि फिर हमने घर भी जाना था। यहाँ पे चार पाँच बजने वाले थे और वीकेंड था और फिर दुकानें भी हैं वो जल्दी सिटी में बंद हो जाती हैं वीकेंड पे। तो यहाँ पे बच्चे अपना फ़ूड इंजॉय कर रहे हैं। फिर हम लोग आ गए ज़ारा। ये देखें ये बैग अनाया ने लिया, वानिया ने एक शूज़ ली और इतनी सेल लगी थी। ये शूज़ वन फिफ्टी के से फोर्टी नाइन के ये जो आपको दूसरे शूज़ नज़र आ रहे हैं वो लगे हुए थे। ये वाले ज़ारा पे काफ़ी अच्छी सेल थी। ये जैकेट्स भी ये सब सेल पे थी। तो जैकेट तो मैंने नहीं लेनी थी, वानिया ने एक जर्सी सी ली थी, वो मैं आगे आपको दिखाती हूँ कि हमने क्या कुछ लिया। तो काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल गई थी। एक राफ़े के शूज़ भी मुझे हंड्रेड में इतने अच्छे मिल गए थे। यहाँ पे बच्चे भी अब टायर्ड हो गए थे तो हमने जाना भी अब ट्रेन में ही था वापस। और ये नाया ने अपने लिए बैग लिया था। नाया की एक शर्ट मैंने इतनी प्यारी ली, वो भी नाइन्टी नाइन की मिल गई। और ये सारी शर्ट्स जो हैं ये सेवेंटी की इस तरह लगी हुई थी। तो ये वाले ज़ारा पे अगर आपने चक्कर लगाना है तो आप लोग लगा लें। अब तो इनकी सेवेंटी परसेंट सेल स्टार्ट हो गई हैं क्योंकि ये छब्बीस दिसंबर से शुरू हो जाती हैं सेल, फिर आहिस्ता आहिस्ता सेवेंटी परसेंट इस तरह पे आ जाती हैं। और अब रात हो गई है, यहाँ पे हम लोग वापस जाने लगे हैं। देखिए इनके अब कितना प्यारा लग रहा है। और बच्चों ने कहा था हमने चूरोज़ लेने हैं, चूरोज़ में इन्होंने खाए हैं लेकिन मैंने पहली दफ़ा ही ट्राई किए, अच्छे थे मज़े के, लेकिन मीठे बहुत होते हैं, ऊपर से उसमें चॉकलेट डाल देते हैं। वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। अब हम ज़ारा से वापस जा रहे हैं ट्रेन की तरफ। अब हम ट्रेन लेंगे और घर जाएंगे और मैं आप लोगों को दिखाती हूँ चूरोज़। तो ये चूरोज़ वाली शॉप थी। ये देखें यहाँ पे आपको आलमंड भी इस तरह भी इन्होंने कुछ काफ़ी चीज़ें रखी थी जैसे, और ये चूरोज़ हैं, वेफल्स हैं, ये आप लोग ले सकते हैं इस तरह। जैसे नहीं ट्रक छोटा सा खड़ा था तो वो इस तरह यहाँ पे दे रहे थे। तो ये, ये हमें मिला था एक चूरोज़ जैसे एटी का एक मिला था क्योंकि उसके टॉपिंग के अलग पैसे थे और जो चूरोज़ हैं उसके अलग पैसे थे। तो ये यहाँ पे हम लोग वेट कर रहे हैं, ये मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये इस तरह यहाँ पे बना रहे थे, वो देखें चूरोज़ डाल रहे हैं उसमें। <laughs> तो दो लिए थे लेकिन मेरे ख्याल में ये एक ही काफ़ी है क्योंकि मुझे नहीं पता था कि ये इतने ज़्यादा मिलेंगे। तो वानिया ने दोनों ने अलग ले लिए लेकिन फिर इनसे खाए नहीं गए, इन्होंने फिर अगले दिन खाए। तो एक आप ले लें तो वो काफ़ी है, बच्चे शेयर कर लें। तो ये वानिया खा रही है गरम गरम, इतनी सर्दी में काफ़ी मज़े के लग रहे थे।
तो ये आज का व्लॉग मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। सिटी में सारा मैंने आप लोगों को दिखाया और यहाँ पे आप लोग भी अपने बच्चों के साथ जा सकते हैं और बच्चों को चूरोज़ लेके दे सकते हैं। सर्दियों में काफ़ी मज़े के गरम गरम लग रहे थे उस टाइम। और आप बच्चों की भी बस हो गई थी और हमारी भी बस हो गई थी। और ये यहाँ पे लाइटिंग देखिए कितनी प्यारी सिटी में की हुई है। और अब हम लोग जा रहे हैं घर, यहाँ से हम ट्रेन लेंगे और जाएंगे घर। और वहाँ पे फिर जाके बच्चों ने अपना खेला। यहाँ पे अभी मेरा ख्याल छः बजे थे हमें और अब हम लोग चलते हैं घर और मैं वहाँ जाके आपको ज़ारा से जो मैंने लिया वो दिखाती हूँ। और ये यहाँ पे आप लोग वो सामने आपको नज़र आ रही होगी एक एशियन मात की दुकान है, यानी एशियन फूड वहाँ से मिलता है, जैसे चाइनीज़ नूडल्स और सॉसेज वगैरह अगर आपने लेनी है, इंडियन फूड लेना है तो ये यहाँ ये ई एम स्टोर आपको नज़र आ रहा है। तो मैं काफ़ी दूर से उससे मैं उसको फोकस कर रही हूँ, लेकिन उसका नाम सही नहीं आ रहा। तो ये यहाँ पे आप टी सेंट्रल से निकलेंगे तो साथ ही वो शॉप है, वहाँ से आप लोग ले सकते हैं। जैसे वो रामेन नूडल्स भी लोग काफ़ी खाते हैं ना, वो पता नहीं लाल होती हैं क्या होती हैं, मुझे कमेंट करके बताएं। मैंने सोचा था मैं ट्राई करूँगी, लेकिन फिर मैंने ली नहीं, मैंने कहा पता नहीं हलाल है या नहीं है, तो वो भी यहाँ से मिल जाती हैं।
ज़ारा पे अच्छी सेल थी तो मैंने एक दो चीज़ें ली, आप लोगों को दिखाती हूँ। ये मैंने शूज़ लिए राफे के, ये देखें कितने प्यारे हैं। अभी तो उसे थोड़े बड़े होंगे लेकिन समर तक आ जाने हैं इंशाल्लाह। तो ये हैं नाइन्टी नाइन के मिले हैं, वैसे टू सेवेंटी नाइन के हैं। तो ये बहुत अच्छे मुझे लगे, मैंने कहा ले लेती हूँ, नाइन्टी नाइन के तो बहुत अच्छे मिल रहे हैं। और ये लिया मैंने, अनाया ने ये बैग लिया, काफ़ी प्यारा था ये, ट्रांसपेरेंट सा। और ये भी मिला है, वैसे थ्री हंड्रेड का है और मिला है नाइन्टी नाइन का। तो ये मुझे प्यारा लगा, जैसे बच्चे समर में कहीं जाना हो ना तो इसमें कुछ डाल दें। उसके अलावा लिया मैंने, वानिया ने ये जर्सी ली है, ये भी वन फिफ्टी नाइन की मिली है। ये इस तरह ना पहनने के लिए, कलर बहुत प्यारा है इसका, टेक्सचर भी। और ज़ारा की चीज़ें तो ऐसे ही बहुत प्यारी होती हैं। उसके अलावा ये नाया की शर्ट ली, ये भी सिक्सटी नाइन की मिली। और एक ये मैंने नाया की ली है, ये बहुत प्यारी लग रही थी। ये इसके बाजू ऐसे फ्लफ़ी हैं और ये हिस्सा इसका वेलवेट का है। और ये भी नाइन्टी नाइन की मिली, पहले टू ट्वेंटी नाइन की हुई, फिर वन ट्वेंटी नाइन की हुई, नाइन्टी नाइन की। और ज़ारा के जो साइजेस होते हैं ना, वो जैसे ये तेरह सौ चौदह साल है, लेकिन ये आपको लग रहा है चौदह साल को आएगा, देखें कितना छोटा सा है। तो ये नाया को आ जाना है। तो ये मैंने लिया है नाया का। तो ये तीन चार चीज़ें ली मुझे अच्छी लगी थी। और वानिया ने एक ये शूज़ लिए हैं, ये भी वन ट्वेंटी नाइन के मिले हैं। तो ज़ारा की चीज़ें सेल में जो है वो बहुत अच्छी मिल जाती हैं। ये देखें, ये वाले तो मुझे बहुत ही अच्छे लगे राफे के।
तो ये चीज़ें ली ज़ारा से। तो ये मैंने नाया का ना एक ट्राउज़र मंगवाया था वो मैं। ये नाया का ना जब ज़ारा पे सेल लगी थी, ये मैंने ट्राउज़र मंगवाया था, ये भी नाइन्टी नाइन का मेरे ख्याल मिला था। तो ये भी वेलवेट का है, बहुत ही प्यारा है, बहुत ही सॉफ्ट कपड़ा है। और उसके साथ अब ये शर्ट मैं ले आई हूँ। तो ये पूरा एक सेट बहुत अच्छा बन गया। या ये वैसे भी किसी स्कर्ट के साथ भी पहन सकती है। ये है तो बॉडी टाइप है कि अंदर से आप इसको बंद भी कर सकते हैं, लेकिन वैसे भी पहनना हो तो ऐसे फोल्ड करके पहन लें। इसके बाजू बहुत अच्छे हैं और नाया स्मार्ट सी है ना तो उसको इस तरह के कपड़े पहने बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये देखें, ये पूरा एक सेट बन गया। देखें नाया का कितना प्यारा, वो ये नाया को बिल्कुल पूरी है, बहुत ही प्यारी लग रही नाया, सो क्यूट।
And guys, wait. Look this bag I got.
ये नाया का bag, Yes, ये देखें नाया का बैग। तो ये मेरा आज का व्लॉग था। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अब आप लोगों के साथ एक क्विक सी ये जो पाकिस्तान से मैंने मंगवाई है ग्रीन टी, ये मैंने टिकटॉक पे देखी थी, मुझे काफ़ी क्रेज़ हुआ कि मैंने भी ये पीनी है। तो पाकिस्तान मेरी एक फ्रेंड गई थी, उनके हाथ मैंने मंगवाई, तो ये मैं ट्राई करने लगी थी। तो इसका टेस्ट काफ़ी मज़े का है, सेम वही ग्रीन टी कश्मीरी चाय का टेस्ट आता है जो जैसे पाकिस्तान में शादियों वगैरह पे मिलती थी। तो ये इस तरह इसका ये पैक है, एवरी डे की है ये। तो ये बनानी भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैंने कैसे बनाई। तो इस पर तो लिखा था कि जैसे आप पानी गर्म करके डालें, लेकिन आप दूध भी डाल सकते हैं, उसके साथ टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। और ये वानिया ने इसको पकड़ा हुआ है। अब यहाँ पे मैंने अपना कप रखा, उस पर फिर मैंने डाली अपनी क्या नाम है, पानी डाला और फिर डाला इसमें कश्मीरी चाय और बस मिक्स किया और पी लिया। आप इसमें पिस्ते बादाम वगैरह भी डाल सकते हैं। तो ये मैं वीडियो बना रही थी तो फिर मैंने, मुझे इसमें पिस्ते बादाम डालने याद ही नहीं रहे। <laughs> तो यहाँ पे ये मैंने इसमें डाल दिया। बस इसको मिक्स करके आप इंजॉय करें। टेस्ट काफ़ी मज़े का है। जैसे यहाँ पे आपने खुद बनानी हो वो ग्रीन टी लेके उसको फेंटो, उसमें बेकिंग सोडा डालो और वो हमसे सही बनती भी नहीं है घर, तो फिर इतना ज़्यादा जो है वो टाइम भी वेस्ट करना और सही बननी भी नहीं, तो इस तरह बंदा बना के पी ले तो क्रेविंग जो है वो पूरी हो जाती है। तो ये देखें यहाँ पे कितना प्यारा इसका पिंक कलर आ गया है। तो ये काफ़ी मज़े की बनी है। आप लोगों का भी अगर कोई पाकिस्तान जा रहा है तो उनके हाथ आप मंगा सकते हैं। और साथ मैंने मीनास किचन से जो केक रस मंगवाए थे वो लिए, बहुत ही मज़े के केक रस होते हैं ये। तो अब मैं अपनी टी इंजॉय करूँगी। आप अपना बहुत सारा ख्याल रखें और मुझे अपनी दुआ में याद रखें। मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।